Hey guys, welcome back to the post market Nifty analysis session with us at team Agla Dalal. तो हमने जो कल की एनालिसिस की थी शॉर्ट की, वो दोनों टारगेट्स मीट हो गए हैं। अगर आपने वो वीडियो न देखा हो, एक बार आप हमारे आई बटन में लिंक दिया हुआ है, उसकी वीडियो पक्का देखिए, क्योंकि उसी के एनालिसिस पे हम आज एनालिसिस कर रहे हैं। तो अगर हम आज देखें निफ्टी ने क्या किया है और उस बेसिस पे आप खुद ब खुद समझ जाओगे कि निफ्टी का हम जो एनालिसिस कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं और इसका टारगेट्स एंड स्टॉप लॉस हम कैसे सेट कर रहे हैं। तो निफ्टी का आज हल्का सा गैप डाउन ओपनिंग थी, इसने एक लो बनाया और फिर एक अप अप मूव में आ गया है और उसने अपना जो लास्ट स्विंग लो था वो ब्रेक नहीं किया है। तो ये निफ्टी की आज की मूवमेंट थी। अब एक अगर हम ध्यान से देखें तो हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस के पैटर्न्स पे ही ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन्स को मानते हैं और उस पर ट्रेड करते हैं। तो अगर आप देखें कि आज जो निफ्टी का ये स्विंग था, आप देख सकते हो कि यहाँ और यहाँ ये इसके सपोर्ट एंड रेजिस्टेंसेस के लेवल थे। यहाँ पर रेजिस्टेंस, यहाँ पर सपोर्ट, यहाँ पर अगेन रेजिस्टेंस और यहाँ भी एक रेजिस्टेंस था। अब अगर आप देखोगे कि ये आज रेजिस्टेंस के तौर पे ही एक्ट कर गया, ठीक है, तो मतलब ये जो 17081 का जो लेवल है ये एक काफी क्रिटिकल लेवल है, क्योंकि यहाँ से प्राइस बाउंस बैक कर रहा है। अगर अभी हमें एक लॉन्ग ट्रेड में आना है तो काफी जाहिर सी बात है हमें इस लेवल को तोड़ना होगा जो आज नहीं टूटा है। अगर ये आज टूट गया होता तो हमारा नेक्स्ट लेवल यहाँ होता, बट सिंस ये लेवल नहीं टूटा है, यहाँ से निफ्टी नीचे जाने लग गया है, तो कल के लिए हम इस इतने बफर गैप को लेके अब अपनी एंट्री 17081 के ऊपर हमारी एंट्री होगी। अगर हम इस बात पे एग्री करते हैं कि ये हमारी एंट्री लेवल एकदम सही है, तो हमें निफ्टी की ओपनिंग को भी काफी ध्यान से देख लेना चाहिए। अगर निफ्टी ने कल गैप डाउन ओपन करके अपने इस सपोर्ट पे आके ओपन किया है, तो आप एक बात मानिए कि इतना लंबा मूव आने के बाद टारगेट्स मीट करना मुश्किल हो जाएगा, तो ये एनालिसिस वर्क नहीं करेगी। हमको जो निफ्टी की ओपनिंग चाहिए वो इधर फ्लैट और गैप अप ओपनिंग ही चाहिए होगी, और जो उसका स्विंग बनेगा उसको आप अपना स्टॉप लॉस मान के आप ट्रेड कर सकते हैं। तो ये हो गई हमारी एंट्री की बात। जो हम, जो अगर हमें अभी, अ, चीज़ों पे फोकस करना है कि निफ्टी पिछले तीन दिन से काफ़ी टाइट कंसोलिडेशन में है। अगर आप डेली चार्ट देखेंगे तो आप देख रहे हैं कि इतने टाइट कंसोलिडेशन में निफ्टी पिछले तीन चार दिन से है।
ये प्रेफरेबल नहीं होता है कि आप हर दिन ट्रेड लें। अगर आपको दिक्कत हो रही है तो आप ट्रेड अवॉइड भी कर सकते हैं, आपको रोज ट्रेड लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप एक ट्रेड लेना ही चाहते हैं तो आप 17130 को अपना फर्स्ट टारगेट मान सकते हैं, जो ये स्विंग हाई है। बट ये 50 पॉइंट का जो मूव है ये एक साथ आना काफी मुश्किल हो, हो सकता है क्योंकि निफ्टी काफी टाइट कंसोलिडेशन में है। अगर आप कल ट्रेड लेना भी चाहते हैं तो आप छोटे टारगेट्स को लेके ट्रेड ले सकते हैं, जैसे कि ये कंसोलिडेशन जो यहाँ पर है, ये है सत्रह एक सौ पाँच का लेवल। इसको आप अपना फर्स्ट टारगेट मान सकते हैं, जो एकदम स्कैल्पर्स हैं, 17105 का अपना टारगेट मान सकते हैं और एक छोटा सा स्टॉप लॉस लेके ट्रेड ले सकते हैं। बट जो थोड़ा लंबा खेलना चाहते हैं और जो रिस्क ले सकते हैं और अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं, वो 17130 को इस स्विंग और इस सपोर्ट को और इस रेजिस्टेंस को अपना टारगेट मान के चल सकते हैं। अगर सेकेंड टारगेट की बात की जाए, जो इतनी लंबी मूवमेंट पॉसिबल वैसे होती नहीं है, बट एक हफ्ते में या दो हफ्ते में एक दिन ऐसा होता है कि निफ्टी ने एक अच्छा मूव दिया होता है, तो हम 17180 को अपना सेकेंड टारगेट लेके चल सकते हैं। ये हम इसी के लिए लेके चल रहे हैं क्योंकि आप देख रहे हैं कि 17180 पे आप, आप देख रहे हैं कि आपको कितने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंसेस मार्क हो रहे हैं। अगर आप डॉटेड लाइन पे फोकस करेंगे तो ये देखिए 17180 पे आप देख रहे हैं ये पूरा जोन आपको मिलता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट जोन है क्योंकि यहाँ पर ये सब रेजिस्टेंसेस के जोन थे। ये एक गैप अप मूव में ये सपोर्ट बन गया और उसके बाद ये रेजिस्टेंस का जोन फिर से है। तो support turn resistance and resistance turn support काफी इंपॉर्टेंट जोन्स होते हैं। तो आप कल शायद ये मूव ना देख पाए 17180 का, बट आप 17180 पे एक डाउनफॉल जरूर देखेंगे। इन हाई प्रोबेबिलिटी आप एक रिट्रेसमेंट या फिर एक डाउनफॉल 17180 के आसपास जरूर देखेंगे। तो ये थे हमारे लॉन्ग के लेवल्स। अब बात करते हैं हमारे शॉर्ट के लेवल्स कल कैसे ट्रिगर होंगे। तो गाइस अगर अभी हम बात करें शॉर्ट के लेवल्स के लिए, तो आप देखना जैसे हमने आज अपने, हमने अपना लॉन्ग एनालिसिस एक्सप्लेन किया है कि ये एक सपोर्ट जोन है, ठीक है, निफ्टी के लिए, क्योंकि यहाँ पर निफ्टी क्लोज हुई थी, यहाँ पर निफ्टी ने गैप अप मूवमेंट देख के नीचे आना चाहा, बट ये जो जोन है ये एक सपोर्ट का जोन है क्योंकि बायर्स यहाँ पर एंटर कर जा रहे हैं। तो अब हमें ये जोन को ब्रेक होने के बाद ही एक शॉर्ट ट्रेड में आना चाहिए और ये काफी क्रिटिकल सपोर्ट है। आप देख रहे हैं कि यहाँ ये दो तीन बार टेस्ट हो गया है और ये सपोर्ट अब टेस्ट नहीं हुआ है। आप देखेंगे ये सपोर्ट आगे भी टेस्ट हो रहा है। अगर आप ये डॉटेड लाइन पे फोकस करेंगे तो आप देख रहे हैं कि कितनी जगह ये सपोर्ट टेस्ट हुआ है। फॉर एग्जाम्पल ये एक जगह है जहां पर सपोर्ट टेस्ट हुआ है, ये एक जगह है और ये एक जगह भी है। तो जब ऐसे लेवल्स पे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंसेस बनते हैं तो हम इस लेवल को ब्रेक होना देना चाहेंगे। तो ये लेवल है 16950 का, बट हम 16950 के नीचे अगर कोई मूवमेंट आती है तो हम उस पर ट्रेड लेंगे। बात करते हैं निफ्टी की ओपनिंग पे। देखिए, निफ्टी की ओपनिंग अगर गैप अप होगी तो हम ये ट्रेड नहीं लेंगे। हमें ये सत्रह हजार और सत्रह, सोलह हजार नौ सौ पचास के बीच में अगर ये निफ्टी ओपन होती है तो हम इसके स्विंग को अपना स्टॉप लॉस लगा के हम एक डाउनवर्ड ट्रेड ले सकते हैं। ये हो गई एंट्री की बात। अब बात करते हैं टारगेट्स की। देखिए, टारगेट्स की अगर बात की जाए तो हम थोड़ा सा अगर और जूम आउट करें तो आप देख रहे हैं कि सोलह नौ सौ दस का हम पहला टारगेट लेके चल सकते हैं। तो ये हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि आप डॉटेड लाइन पे फिर से फोकस कर सकते हैं कि आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंसेस मिल रहे हैं। जैसे कि आपको ये एक सपोर्ट मिल रहा है, ये एक सपोर्ट मिल रहा है, तो ये सपोर्ट से एक बाउंस बैक, ये सपोर्ट से एक बाउंस अप, तो यहां से एक बाउंस बैक आ सकता है। तो आप 16910 के टारगेट्स लेके चल सकते हैं अपना टारगेट वन और टारगेट टू आप सिक्सटीन एट सेवेंटी का अपना टारगेट लेके चल सकते हैं, क्योंकि यहां से एक सेकेंड बाउंस बैक आप फील कर सकते हैं। जैसे यहां, यहां और यहां, ये तीनों सपोर्ट्स हैं जहां पर निफ्टी ने अपने डाउन मूव या अप मूव के लिए सपोर्ट लिया हुआ है। तो ये हमारा सेकेंड टारगेट होगा 16870 का। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, please subscribe to our YouTube channel and this analysis will reach you very fast. Till then, we'll see you soon.